गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात, विषय विज्ञान, अध्याय आठ, पवन, तूफान और चक्रवात, भाग दो। मेरा नाम निशी अरोड़ा है और मेरे साथ हैं रामस्वरूप कुमार। प्यारे बच्चों, भाग एक में हमने पाठ का सारांश जाना। आज हम इस अध्याय के प्रश्न उत्तर करेंगे। ठीक है बच्चों, शुरू करें। बहुविकल्पीय प्रश्न। बच्चों, इस प्रश्न में हमें चार विकल्प दिए गए हैं। हमें एक सही विकल्प चुनना है और ब्रैकेट में उत्तर लिखना है। नंबर एक, चक्रवात आने की संभावना किस जगह अधिक रहती है? समतलीय भाग, तटीय प्रदेश, पहाड़ी भाग या रेगिस्तानी भाग? बच्चों, हमने पढ़ा था ना कि चक्रवात तटीय प्रदेशों में आने की संभावना ज़्यादा रहती है, तो हम यहाँ ब्रैकेट में लिखेंगे ख। नंबर दो, निम्नलिखित में से किस स्थान पर चक्रवात आने की संभावना नहीं है? चेन्नई, बैंगलोर, अमृतसर, पुरी। बच्चों, चक्रवात कहाँ आते हैं? तटीय प्रदेशों में। चेन्नई, मैंगलोर, पुरी ये तटीय क्षेत्र हैं, तो यहाँ पर तो चक्रवात आने की संभावना ज़्यादा है। और अमृतसर, यहाँ पर चक्रवात आने की संभावना नहीं है, तो हम यहाँ ब्रैकेट में लिखेंगे ग।
नंबर तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। क, पवन डैश वायु है। पवन किसे कहते हैं बच्चों? गतिशील वायु को। तो हम यहाँ लिखेंगे गतिशील। ख, पवन पृथ्वी के डैश तापन के कारण उत्पन्न होती है। पवन क्यों उत्पन्न होती है बच्चों? पृथ्वी के असमान तापन के कारण। ग, पृथ्वी की सतह के निकट डैश वायु ऊपर उठती है जबकि डैश वायु नीचे आती है। बच्चों, पृथ्वी की सतह के निकट की गर्म वायु ऊपर उठती है और ठंडी वायु नीचे आती है। घ, वायु डैश दाब के क्षेत्र से डैश दाब के क्षेत्र की ओर गति करती है। बच्चों, हमने पढ़ा था ना कि वायु उच्च दाब के क्षेत्र से निम्न दाब के क्षेत्र की ओर गति करती है। ठीक है बच्चों। नंबर चार, नीचे दिए गए वक्तव्यों में से सही अथवा गलत पर निशान लगाइए। बच्चों, यहाँ कुछ कथन या वक्तव्य दिए गए हैं, हमें इनमें सही या गलत पर निशान लगाना है। शीतकाल में पवन थल से सागर की ओर बहती है। बच्चों, यह कथन बिल्कुल सही है, तो हम सही पर निशान लगाएंगे।
ग्रीष्मकाल में पवन थल से सागर की ओर बहती है। नहीं बच्चों, ये कथन गलत है। ग्रीष्मकाल में पवन सागर से थल की ओर बहती है, तो हम यहाँ गलत पर निशान लगाएंगे। चक्रवात का निर्माण अति उच्च दाब तंत्र और उसके इर्द गिर्द अति उच्च वेग की पवन के घूमने से होता है। नहीं बच्चों, ये कथन गलत है। हमने पढ़ा था ना, चक्रवात में निम्न उच्च दाब तंत्र के चारों ओर अति उच्च वेग की पवन बहती है, तो यह कथन गलत है। भारत की तटरेखा पर चक्रवातों के आने की संभावना नहीं है। सही है बच्चे ये कथन? नहीं, ये कथन गलत है। तटीय क्षेत्रों पर चक्रवातों के आने की संभावना होती है, तो हम यहाँ पर भी गलत पर निशान लगाएंगे। ठीक है बच्चों। नंबर पाँच, पवन क्या है? उत्तर, गतिशील वायु पवन कहलाती है। नंबर छः, पवन बनने या बहने का क्या कारण है? उत्तर, पृथ्वी पर असमानतापन पवनों के बनने का प्रमुख कारण है। नंबर सात, चक्रवातों को मॉनिटर किस प्रौद्योगिकी की सहायता से किया जा सकता है? उत्तर, उपग्रहों तथा राडार की सहायता से चक्रवातों को मॉनिटर करना आसान हो गया है।
नंबर आठ, यदि आपके गांव अथवा शहर में चक्रवात आ जाए तो आप अपने पड़ोसियों की सहायता कैसे करेंगे? उत्तर, चक्रवात संभावित क्षेत्रों में चक्रवात आश्रयों का निर्माण। लोगों को तेजी से सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने के लिए प्रशासनिक व्यवस्था। घरेलू सामान, पालतू पशुओं और वाहनों आदि को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने की व्यवस्था। सभी आपातकालीन सेवाओं जैसे पुलिस, अग्निशमन दल अर्थात आग बुझाने के लिए जो कंट्रोल रूम होता है वहाँ का नंबर, और चिकित्सा केंद्रों के टेलीफोन नंबर की सूची अपने साथ रखना। तो बच्चों, अब हमने इस अध्याय के प्रश्न उत्तर पूरे कर लिए हैं। अब आप गृह कार्य करेंगे। गृह कार्य नंबर एक, तड़ित झंझावात किसे कहते हैं? नंबर दो, तड़ित झंझावात के समय हमें क्या सावधानी रखनी चाहिए? तो प्यारे बच्चों, अब हमने यह अध्याय के प्रश्न उत्तर पूरे कर लिए हैं। अब आप इस वीडियो को दोबारा देखना, प्रश्न उत्तर कॉपी में लिखना, समझना और याद भी करना। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।